तो दूसरी स्टेप में हमने ये देख लिया है कि एक्चुअल रेंट रिसीवेबल कैसे निकाला जाएगा। Rent receivable minus unrealised rent अगर आप कर देते हैं तो ये आ जाएगा आपका एक्चुअल रेंट रिसीवेबल। अब हमारी दो स्टेप्स पूरी हो चुकी हैं, that is reasonable expected rent हम निकाल चुके हैं और दूसरा हम निकाल चुके हैं actual rent receivable, actual rent receivable. अब यहीं से सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम फेस करते हैं स्टूडेंट, वो ये दो स्टेप्स के बाद क्या करना है वो प्रॉब्लम आती है। तो इसको आप ध्यान से देख लीजिए, इन दोनों को हमको कंपेयर करना है और जो फोकस रहेगा कंपेयर के समय वो हमारा पूरा एक्चुअल रेंट रिसीवेबल पे रहेगा। अब हम जब इन दोनों को कंपेयर करते हैं तो तीन सिचुएशन आ सकती है सामने, तीन सिचुएशन। पहला तो ये दोनों बराबर हो, मान लीजिए ये एक लाख पचास हजार है और ये भी एक लाख पचास हजार है, तो बात खत्म हो गई कि एक लाख पचास हजार हमारा आ जाएगा जीएवी। इसका मतलब अगर दोनों बराबर हैं तो हमारा जो, जो वैल्यू आएगा जीएवी का वो आ गया, GAV will be one lakh fifty thousand. दूसरी सिचुएशन हो सकती है कि एक्चुअल रेंट रिसीवेबल आपका ज्यादा है, higher is the actual rent receivable, तो इस केस में सीधे आपका जीएवी आ जाएगा 180, यानी जो हायर अगर है एआरआर तो सीधे वो आपका जीएवी हो जाएगा। तो अभी आपने देखा दोनों अगर सेम है तो वही वैल्यू जीएवी हो जाएगी, स्टेप थ्री पे जाने की जरूरत नहीं है। इसी तरह से अगर एआरआर आपका हायर आ रहा है तो वो जीएवी हो जाएगा, अभी भी स्टेप थ्री में जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन स्टेप थ्री में जाना पड़ेगा थर्ड सिचुएशन में, और वो जो थर्ड सिचुएशन है कि रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट आपका एआरआर से ज्यादा है। मान लीजिए रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट आपका टू लाख रुपीज आ रहा है, इसका मतलब reasonable expected rent is more than ARR. तो ऐसे केस में अब हमको ये जो एआरआर है इसमें वैकेंसी का लॉस ऐड करना पड़ेगा, ये थर्ड सिचुएशन में चले जाएंगे, that is loss of rent because of vacancy हमको ऐड करके कंपेयर करना पड़ेगा। तो अब इस सिचुएशन को आप ध्यान से समझ लीजिए, अगर आपका आरईआर हायर आ रहा है तो ऐसे केस में एआरआर में आपको वैकेंसी लॉस ऐड करके देखना पड़ेगा, यानी यहां पर आपको वैकेंसी लॉस ऐड करके चेक करना पड़ेगा। अगर ये वैकेंसी लॉस ऐड करने के बाद भी आप आरईआर से कम है, यानी ए आर आर और वैकेंसी लॉस ऐड कर दिया आपने और ये जो आ रहा है ये आरईआर से अभी भी कम है, तो फिर आरईआर क्या हो जाएगा, जीएवी। फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए ये आपका आ रहा है 180 ARR, actual rent receivable 180 आ रहा है और आरईआर आ रहा है 200, इसका मतलब आपको वैकेंसी लॉस का इफेक्ट देखना पड़ेगा। तो वैकेंसी लॉस मान लीजिए 10,000 रुपीस का वैकेंसी लॉस है। वैकेंसी लॉस ऐड करने के बाद भी अगर आपका एआरआर आरईआर से बड़ा नहीं हो रहा है तो आपका जो जीएवी होगा, ग्रॉस एनुअल वैल्यू होगा, वो होगा आरईआर जो हायर आया था, that is 200,000, that is 2 lakh हो जाएगा। ऑन दी अदर हैंड अगर आपका वैकेंसी लॉस मान लीजिए 20,000 रुपीस का था, तो 20,000 रुपीस अगर आप एआरआर में ऐड करते हैं तो ये हो जाता है 2 लाख, दैट इज 200,000, और 200,000 आरईआर के बराबर हो गया है। तो अगर बराबर हो गया है तो ऐसे केस में फिर आपका जो जीएवी है, अगर ये बराबर हो जाता है वैकेंसी लॉस ऐड करने से आरईआर के, तो ऐसे केस में जीएवी आपका आ जाएगा, अ, ARR, that is 1,80,000। या फिर एआरआर तीसरी सिचुएशन में भी देख लेते हैं कि अगर वैकेंसी लॉस 30,000 था तो ये 210 यानी 2,10,000 हो गया और ये एक्सीड हो गया है आरईआर से, तो ऐसे केस में भी आपका जो जीएवी है वो आ जाएगा एआरआर, एक्चुअल रेंट रिसीवेबल। तो ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर है, बहुत सारे एक्सपर्ट का डिफरेंट ओपिनियन है। यहाँ पर मैं आपको एक्चुअल पोजीशन समझा रहा हूं, इसको आप ध्यान से फिर से समझ लीजिए। हमने ये जो सिचुएशन देखी है इसमें हमने कंपेयर किया है, सबसे पहले हमने कंपेयर किया है आरईआर और एआरआर को कंपेयर किया है। फिर से देख लिए, आरईआर और एआरआर को हमने कंपेयर किया और मान लीजिए ये अगर सेम आते हैं 150 और 150 तो, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ये दोनों सेम है तो ये जीएवी हो जाएगी आपकी 150। लेकिन दूसरा केस अगर इसी में देखें कि 150 आरईआर है और एआरआर आपका 180 आ रहा है, तो ऐसे केस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको थर्ड स्टेप पे यानी वैकेंसी लॉस देखने की जरूरत नहीं है, ये आपका हो जाएगा जीएवी। लेकिन तीसरी सिचुएशन अगर आप देखें कि ये 150 नहीं है, मान लीजिए ये है 200, यानी आरईआर अगर हायर है, ये हायर है तो खतरे की घंटी बज गई है आपके लिए। वैकेंसी लॉस आपको ऐड करके देखना पड़ेगा एआरआर में, और अगर वैकेंसी लॉस आपने इसमें ऐड किया उसके बाद भी यानी एआरआर और वैकेंसी लॉस ऐड करने के बाद भी ये फिगर इस फिगर से आरईआर से कम है, तो ऐसे में आपकी वैल्यू जीएवी जो होगी वो आरईआर जो आई थी हायर वो होगी। और अगर ये फिगर आरईआर के बराबर हो जाता है या फिर उससे एक्सीड कर जाता है तो ऐसे में आपकी जीएवी हो जाएगी, वो होगी एआरआर। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये समझने के बाद ये आता है कि सर ये वैकेंसी लॉस होता क्या है। तो अब हम जो फोकस करेंगे हम हमारा वो करेंगे वैकेंसी लॉस के ऊपर। अब वैकेंसी लॉस का मतलब आप देख लीजिए, वैकेंसी का मतलब है खाली, यानी जो मकान है ये खाली पड़ा हुआ है और इसकी वजह से आपको लॉस हो रहा है। यानी खाली पड़ा है का मतलब ना तो उसमें ओनर रह रहा है, नहीं ये किराए पे गया हुआ है, यानी किराए पे किसी ने ले नहीं रखा है, न ओनर रह रहा है, तो ये वेकेंट है। यूं समझ लीजिए इसके ऊपर ताला लगा हुआ है कुछ समय के लिए। तो वो जो पीरियड रहता है जब ये जो प्रॉपर्टी है ये वेकेंट है, उसको हम बोलते हैं वैकेंसी लॉस। अब ये वैकेंसी लॉस क्या होता है, उतने महीने का जो रेंट आपका चला गया है, लॉस हो गया है उस रेंट का, उसको हम बोलते हैं वैकेंसी लॉस। इसको हम पूरे को एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। मान लीजिए ये जो पूरा 12 महीने का पीरियड है, 12 महीने के पीरियड में पहले 3 मंथ्स तक कोई टेनेंट यहां पर नहीं रह रहा था, यानी आपने let out देने की कोशिश की बट कोई नहीं रह रहा था, तो ये वैकेंसी है। वैकेंसी पीरियड कितने महीने का हो गया, 2 मंथ्स का हो गया। इसके बाद आपने यहां पर प्रॉपर्टी किसी को किराए से दे दी, यानी कोई टेनेंट आपको मिल गया है, तो ये जो पीरियड है ये कितने महीने का हो गया, ये 9 मंथ्स का हो गया, जिसमें कि आपने let out कर दी है किसी पर्सन को। अब let out कर दी है, उसमें भी हो सकता है कि आपको एक महीने का रेंट नहीं मिला हो, तो मान लीजिए 8 मंथ्स का तो आपको रेंट मिल गया है और एक महीने का रेंट आपको नहीं मिला, इसको हम बोलते हैं अनरियलाइज्ड रेंट, और इसको 3 मंथ्स का जो रेंट रहेगा उसको बोलेंगे वैकेंसी लॉस। तो मान लीजिए अज्यूम करते हैं कि ये जो रेंट पे आपने हाउस को दिया है वो दिया है 10,000 रुपीज पर मंथ, पर मंथ के हिसाब से आपने रेंट पे दिया है। अब 10,000 इंटू 3 अगर आप करें, यानी ये 3 मंथ्स, वैकेंसी लॉस कितना हो गया है, 30,000 रुपीज का हो गया आपका वैकेंसी लॉस। अनरियलाइज्ड रेंट कितना हो गया है, 1 मंथ का, 1 मंथ का मतलब 10,000 रुपीज आपका क्या हो गया है, अनरियलाइज्ड रेंट।
और तीसरा जो आपको चाहिए था रेंट रिसीवेबल, यानी आप रेंट कितना रिसीव करने वाले थे, टोटल नाइन मंथ का करने वाले थे, तो नाइन इंटू टेन थाउजेंड यानी नाइन्टी थाउजेंड हो गया आपका रेंट रिसीवेबल। इसी को हम अपनी स्टेप्स में अगर कैलकुलेट करें तो रेंट रिसीवेबल कितना था, नाइन्टी थाउजेंड रुपीज था। इसमें से वैकेंसी लॉस कितना है, टेन थाउजेंड रुपीज का है। और तीसरा लॉस ड्यू टू वैकेंसी यानी वैकेंसी लॉस कितना है, थर्टी थाउजेंड रुपीज का है। अब अगर आप स्टेप टू देखें, एक्चुअल रेंट रिसीवेबल ये कितना आ रहा है, rent receivable minus unrealised rent यानी एटी थाउजेंड आपका आ गया है। अब इस पोजीशन में हमको जीएवी कैलकुलेट करने के लिए वैकेंसी लॉस की जरूरत लेनी पड़ेगी या नहीं लेनी पड़ेगी, ये डिपेंड करता है। इसको हम कंपेयर करेंगे रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट से, और अगर ये कम आ रहा है, रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट से ये कम है, तो हम वैकेंसी लॉस को ऐड करके देखेंगे कि क्या ये ऐड करने के बाद इससे बड़ा हो रहा है, और अगर हो रहा है तो ये आपकी जीएवी हो जाएगी, अदरवाइज रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट आपकी जीएवी हो जाएगी। तो मान के चलते हैं कि रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट जो इसका आ रहा है वो वन लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज है। अब देखिए हम क्या करते हैं, स्टेप वन और टू को कंपेयर करते हैं, एक्चुअल रेंट रिसीवेबल और रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट को कंपेयर करते हैं पहले, और अगर एक्चुअल रेंट रिसीवेबल कम है तो इसमें हम वैकेंसी लॉस ऐड करके देखेंगे क्या ये रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट से बड़ा हो रहा है। तो यहां पर इसमें ऐड कर दिया तो कितना आ रहा है, वन लाख टेन थाउजेंड ओनली। अभी भी ये रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट से छोटा है, तो ऐसे केस में ये आपका हो जाएगा GAV. On the other hand अगर आपका रीजनेबल एक्सपेक्टेड रेंट वन लाख है, एक लाख चालीस हजार नहीं है, एक लाख है, तो फिर हम कंपेयर करेंगे एआरआर से। एआरआर छोटा है तो छोटा है तो पहले वैकेंसी लॉस ऐड करके देखेंगे। वैकेंसी लॉस थर्टी थाउजेंड का ऐड किया तो ये बड़ा हो गया है, यानी आरईआर से भी बड़ा हो गया है, तो ऐसे केस में जो जीएवी होगी वो आपकी एक्चुअल रेंट रिसीवेबल हो जाएगी। Before I conclude this topic, कुछ ऑथर्स आप देखेंगे कि थोड़ा सा अलग कैलकुलेशन करते हैं, तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं हो जीएवी के कैलकुलेशन में, इसलिए मैं वो मेथड भी आपको बता रहा हूं जो कुछ लोग फॉलो करते हैं। वो ये करते हैं, स्लाइटली डिफरेंट मेथड है कि आरईआर को आप कैलकुलेट कर लेते हैं, यानी स्टेप वन और टू तो क्लियर है, दोनों मेथड में सेम है, आरईआर और एआरआर तो आप कैलकुलेट कर लेते हैं। उसके बाद वो क्या करते हैं, इन दोनों में से हायर लेते हैं।
और हायर में से वैकेंसी लॉस लेस कर देते हैं और ये आपका आ जाता है जीएवी। तो ये एक दूसरी मेथड है जिसके कि मैं फेवर में इसलिए नहीं हूं क्योंकि अगर आप बेयर एक्ट देखें, बेयर एक्ट Income Tax का, तो उसके हिसाब से अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आरईआर को आपको कंपेयर करना है एआरआर से, और अगर एआरआर लेस है आरईआर से तो उसमें वैकेंसी लॉस ऐड करके देखना है, और अगर ये जो वैकेंसी लॉस ऐड करके ये वैल्यू आरईआर से भी बड़ी हो जाती है, हायर, या फिर वो आरईआर के बराबर हो जाती है, ये तो आपको एआरआर ही जीएवी की तरह यूज करना है। तो यहां पर स्लाइड जो डिफरेंट मेथड अडॉप्ट करते हैं दूसरे ऑथर्स, मैंने दोनों का डिफरेंस बता दिया है और मैं इस मेथड के फेवर में हूं। तो I am sure कि अब आपको जीएवी कैसे कैलकुलेट करते हैं ये समझ में आ गया होगा। अब हम इसके आगे का प्रोसीजर देखेंगे क्योंकि आगे भी आपका प्रोसीजर है, हर एक पे डिस्कशन करेंगे। स्टेप्स आपको फॉलो करनी है। एक बार अगर आपका जीएवी आ गया तो उसके बाद म्युनिसिपल टैक्स देखेंगे कि कब ये डिडक्ट होंगे, स्टैंडर्ड डिडक्शन कैसे करना, NAV आएगी, उसके बाद standard deduction, interest on borrowed capital क्या होता है, कैसे डिडक्ट करेंगे, उसके बाद आपका आ जाएगा Income from House Property. ये सब हम नेक्स्ट Video Lecture में।
हेलो फ्रेंड्स, मैं CS Executive के सारे सब्जेक्ट के लेक्चर्स प्रोवाइड करने जा रहा हूं। मेरी साइट पे ये लिस्टेड हैं और कुछ इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं इसमें से वो मैं यूट्यूब पे भी अपलोड कर रहा हूं और साथ में लाइव क्लासेस ले रहा हूं अनअकैडमी पे। Free of cost live classes है CS Executive के लिए। अगर आप मेरी CS Executive की लाइव क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं nine eight six zero five triple four one eight पे।